नमस्कार, मैं हो ससी, आई जर्खन की टोप 25 पर्मुख खबर जानते हैं महिला परवेक्षिका के 444 पदोपर 26 सितंबर से आवेदन शुरू राज सरकार के महिला एवंबाल विकास विभाग में महिला परवेक्षिका के 444 पदोपर न्युक्ति होगी इन पदोपर न्युक्ति के लिए समाई सास्त्र या मनो बिग्यान या ग्रिह बिग्यान में असना तक उतिर्न महिला योग्य होंगी विभाग की अनुसंसा मिलने के बाद जहर्खण करमचरी चैन आयोग ने जहर्खण महिला परवेक्षिका परत्योक्तिया परिक्षा दोहिते इसका बिग्यापन जारी कर दिया है इस परत्योक्तिया परिक्षा में भाग लेने के लिए ओनलाइन आवेदान 26 सितंबर से 25 अक्टूबर तक भरे जाएंगे परिक्षा सुलक भुगतान करने के लिए 27 अक्टूबर तक लिंक खुला रहेगा वहीं 29 अक्टूबर तक फोटो एवं हास्ताक्चर अप्लोड होंगे बता दे ओनलाइन आवेदान में किसी परकार का संसोधन 31 अक्टूबर से 2 नौवंबर तक हो सकेगा इस परत्योकता परिक्षा में भाग लेने के लिए निमतम आयो की गन्ना 1 अगस्त 2023 तथा अधिकतम आयो की गन्ना 1 अगस्त 2019 से की जाएगी बता दे ओनलाइन परिक्षा कंप्यूटर अधारी तथा एक चरन में मुख्य परिक्षा के रूप में होगी इसमें सभी प्रश्ण वस्तुनिस्ट एवं बहुभी कल्पिये उत्तरवाले पूछे जाएंगे सीयम हमांद दिल्ली में आयोजी डिनर प्रोग्राम में हुए सामिल जारखन के मुख मंतरी हमांसुरेन सन्निवार को दिल्ली में आयोजी जी ट्वांटी सिखर समिलन के ओफिसिल डिनर प्रोग्राम में सामिल हुए या आयोजन राश्टपती द्वारा होश्ट किया गया था इस दवरान सीम हमान सुरेन कई राज्यों के मुख मंतरी, कई केंद्रिय मंतरियों और अनगनमाने लोगों से मिले उन्होंने इसकी तस्वीरे अपने एक्स हैंडल पर साजा की है बता दे की सनीवार को ही सीम हमान सुरेन को राची जमीन भोटाले के मामले में इडी के कर्याले में पेश होना था लेकिन वे वहां नहीं पहुंचे और दिल्ली के लिए रवाना हो गए इस तमाद में मुख्रमंत्री कर्याले के एक करमचारी के माध्यम से इडी कर्याले में एक पत्र भीजवाया गया हलाकि उस पत्र में क्या लिखाता इसका खुलासा न इलाकों में सुबा आठ बैसे निस अधा गया लागाने की घोस्ना की गई है जार खंटा ये तेस्वेनी करमचारी संग ने 11 सितंबर को परभात तारा मैदान से जुलूस निकालते हुए प्रोजेक्ट भवन का घेराव करने एवम अनिश्चित कालिन धारना परदसन करने का फैसला लिया है इसे देखते हुए सदर अनुवंडल दंडा अधिकारी दिपक कुमार दुबे ने 11 सितंबर को धुरुआ गोल चक्कर से प्रोजेक्ट भवन से लेकर चांदनी चोक तक हटिया को जोड़ने वाली सड़क तथा इस सड़क के 200 मीटर की परीधी में धारा 144 लागू करने समधी पत्र जारी किया है जो सुबा 8 बशे से अगले आदेश तक लागू रहेगी जमसेदपूर में डेंगू से हलात बेकाबो इमर्जेंसी वार्ड में एक बेट पर दो लोगों का इलाज जमसेदपूर में डेंगू बेकाबो हो गया है MGM में पिछले 15 दिनों से मरीज की संख्या बढ़ने के करण बेट की कमी हो गई है हलात ऐसे हो गए हैं कि एमर्जेंसी में एक बेट पर दो दो डेंगू मरीजो का इलाज हो रहा है बिधायक सरजुराय ने ऐसे मरीजो की फोटो मीडिया को जारी की है भुया डिह निवासी संजूला देवी और उनके बेटे विवेक कुमार को डेंगू है दोनों MGM में भरती हैं पहले दोनों को बेट नहीं मिला था एमर्जेंसी के महिला वार्ड में एक बेट खाले हुआ तो उसमें संजूला देवी को भरती कराया गया लेकिन बेटे को बेट नहीं मिला तो आखिर में उसे भिमा के बेट में ही भरती कर दिया गया बल्ब चोरी का आरोप में दो यूकों को पिटा एक की महत अनगरा के सिकिंद्री थाना चेत्र के धेलुआ खुटा में एलीडी बल्ब चोरी का आरोप लगा कर दो आदिवासी यूकों को सिकिंद्री निवासी निलकांथ परसाद नजम कर पिटाई कर दी दोनों को लाठी से पिटा गया इस निर्मम पिटाई में धेलुआ खुटा निवासी उमेश मुंडा पिता दुबे मुंडा की मौत हो गई है वहीं बबलु मुंडा गंभी रूप से घायल हो गया वह अपने घर में जीवन और मिर्तियुक के बीच संघर्स कर रहा है घटना सुक्रवार की सुबह में होई है इस मामले में दोनों युवक को पकड़का निलकांथ परसाद ने अपने घर में लगे LED बल्ब चोरी का आरोप लगाया और दोनों को लाठी से पिटने लगा दोनों युवक लगतार बोलते रहे कि हमने बल्ब की चोरी नहीं की लेकिन फिर पिटाई जारी रही जारखन के 23 जीलों में डेंगू का डंक फैला राज्य में मच्छरों का आतंक लगतार बढ़ता जा रहा है डेंगू का मरीजों की संखे बीते पांच दिनों में 527 से बढ़कर 789 पहुँच गई है पांच दिन पूर्वत 3 सितंबर तक चाहां महस्वल्ला जीलों तक डेंगू का परसार था गुरू वार तक या गोड़ा को छोड़ कर राज्य के 23 जीलों में फैल चुका है डाक्टरों के अनुसार मरीज में उत्पन लक्षनों के अधार पर डेंगू का इलाज किया जाता है लेकिन मरीज की स्तिति गंभीर होने पर सरीर में प्लेटलेट की संखे अग हटने लगती है तब मरीजों को प्लेटलेट चढ़ाना जरूरी हो जाता है अन्याथा मौत हो सकती है जबकि डेंगू के उपचार में अति महत्पून प्लेटलेट की उपलबता की बात करे तो राज के 21 जीलों में यह नदारत है मरीजों को प्लेटलेट की उपलबता सुनिश्चित कराने के लिए राज के मादर तीन जीले राजची पूर्वी सिमू अधनबाद के बलट बैंक में बलट कंपोनेंट सेरेव सन की सुविधा है गुमला में डीलों के घर पहुंच हस्ताक्षर करा रहा अनाज घोटाला का माफिया है अनाज घोटाले के मामले को दबाने वा सेटिंग एटिंग करने का खेल चल रहा है डीलों से एक साधे कागजपर हस्ताक्षर कराया जा रहा है कि अगस्त माके अनाज की कटवर्ती नहीं की गई है हालाकि अभी तक मात्र पांच रासन डिलों ने हस्ताक्षर किया है जबकि गुमला सहरोग ग्रामीन चेत्रे में 100 से अधिक डिलर है एक डिलर ने बताया है कि अनाज घोटाला करने वाले माफिया हर डिलर के घर पहुंच उनसे साधे कागज पर हस्ताक्षर कराने के लिए दबाव बना रहा है साथ ये हस्ताक्षर नहीं करने पर जुठे आरोप में लाइसेंस रद कराने की धामकी दी जा रही है ऐसे घोटाले में सामील माफिया के नजदीक रहने वाले पांच डिलरों ने साधे कागज पर हस्ताक्षर किया है जबकि कई डिल्डों ने हस्ताक्षर करने से साब इनकार कर दिया है इसकूलों में सफाई के दरान गुरू जी नहीं फरमा सकेंगे आराम अब सरकारी स्कूलों में गुरु जी को ना केवल बच्चों को सफाई करने की नसीहत देनी होगी बली खुद भी आगे बढ़ कर इसकी नजीर पेश करनी होगी अब तक स्कूल की साफ सफाई के दोरान आपस में गप में मसगूल रहने वाले सिस्कों को कक्छा से निकल कर इसकी निगरानी करनी होगी यह सब परदेश सरकार के उस आदेश के कारण होगा जिसमें स्कूलों में कक्षा के साथ पुरे परिशर की सफाई में सिख्षकों की भाज़ेदारी तै की गई है जार्खन सेक्षिनिक अनुसंधान और प्रसिक्षन परचद ने सभी जीला सिक्षा अधिक छक को इस बारे में आदेश जारी किया है इतना ही नहीं सिख्षा विभाग के अधिकारी सप्ता हमें एक दिन पूरी बेवास था का जाजा लेंगे ताकि इसे और धारदार बनाया जा सके रांची सदर अस्पताल में अब हर तरह के कैंसर मरीजों की इलाज की सुविधा रांची का सदर अस्पताल मरीजों के लिए बड़ी रहात का केंद्र बन रहा है यहां अब हर तरह के कैंसर के मरीजों की इलाज की सुविधा की शुरुवात की जा रही है दस दिन के अंदर इसकी सुरुवात हो जाएगी मेडिकल, अंकोलोजी और सुर्जिकल, अंकोलोजी दोनों तरह की सुविधाय मिलेंगी मरीजों को अधिकतर सुविधाय ने सुल्क दी जाएगी इसके लिए सदर अस्पताल प्रबंधन ने पूरी तयारी कर ली है ड्रक्टरों का चयन और दवाओ के लिए मेडिकल, मेनेजमेंट भी अम्तिम चरण में है अस्पताल प्रबंधन के अनुसार दवाओ के लिए टेंडर किया जा चुका है वहीं जिन दवाओ की दर मौजूद नहीं है उसकी रिम्स में मौजूद रेट के अनुसार खरिदारी की जाएगी रांची में रोज बिना हेलमेंट 1181 लोग चलाते हैं वहान राजधानी में प्रती दिन 1181 लोग बिना हेलमेंट पहने वहान चलाते हैं इसले 122 दिनों में राजधानीक विभीन जग हो पर लगे कैमरे ने एक लाख 1446 लोगों का चलान काटा है यह आकड़ा बिना हेलमेंट के बाइट चलाने वाले वह पिछे बैठने वालों का है आठ माई से लेकर 7 सितमबर तक गयानी 122 दिनों तक का या अगार ट्रैफिक कुलिस की ओर से जारी किया गया इस परकार देखा जाये तो बिना हेलमेंट के चलने वाले का 114 लाख 46,000 रुपे का चलान काटा है जारखन में सजा से मुक्त बंदियों को मिलेगा सरकार योजनाओ का लाब सारकार जारखन की विभीन जेलों से सजा से मुक्त कियेगा कैदियों की मदद के लिए आगे आएगी सरकार ने अब ऐसे कैदियों को भी भीन लाप्रद योजनाओं से जोड़ने के लिए मजबूत पहल की है इस योजना का लाप राज सजा पुन्रिक्षन परिशत 12 साल 2019 से अब तक जेलों से रिहा किये गए बंदियों को मिलेगा जिन में से अधिकतर समाजिक रूप से वन्चित या कौम सिक्षित और निम्न आयवर्ग से हैं ऐसे बंदियों की तदास 430 है बता दे इन में बिर्शा मुंडा केंदरिये कारा होटवार से हाल ही में रिहा तिरपन बंदी भी सामिल है इन सभी का पूरा डेटाबेस तैयार किया जाएगा योजना में कई पहलूओ को सामिल किया गया है चेंबर अफ कोमर्स चुनाओ से पहले उठा भी बाद फेडरेशन अफ जार्खन चेंबर अफ कोमर्स आइन एंडरस्टिज के आवार्षिक चुनाओ 24 सितंबर को रांची के बीसा मुंडा फोटवल स्टेडिय में होगा इस चुनाओ में कोलांचल, कोलहान और संथाल परगना परमंडल के साथ और तीन परमंडल, साउथ शोटा नागपूर, नोर्च शोटा नागपूर और परलामू परमंडल का एक साथ मद्दान करया जाएगा बता दे इस चुनाओ को लेकर विवाद उठना सुरू हो गया है चेंबर के पुर्व उपाध्यक दिन दयाल बर्नवाल ने अरोप लगाया है उन्होंने कहा है कि जिस तरह से वर्तमान अध्यक सहित पूरे टीम के द्वार लागातार दूसरी बार चुनाओं में उताने की घोसना की है वह कही न कही चेंबर अब कोमर्स के प्रवदान के बिरूधाय लोग सभा चुनाओ को लेकर कॉंग्रेस रेस कॉंग्रेस की 2024 लोग सभा चुनाओ को लेकर तेयारी तेज हो गई है जरकन कॉंग्रेस इंदी नोप पंचायत अस्तरप संगठन को मजबूत करने के लिए लगातार परियास कर रही है परदेश करकारी अध्यक्स के जिमे 6 जिले में संगठन विस्तार की जिमेदारी शोपी गई है जिन है जर्मिनी अस्तरप से पार्टी को मजबूत करने की जिमेदारी शोपी गई बतादे संगठन ससकती करन के लिए कंग्रेस करेकारी अध्यक्स बंदू तिर्की के प्रभार वाले 6 जिले खोट्री लोहर्दा का दूमका गुमला पच्मी सिम्भू और पूर्वी सिम्भू महाएं डूमरी उपचुनाव में मिली हार की समिक्षा करेगा एंडिये डूमरी पिधान सभा उपचुनाव परिनाम ने एंडिये को बड़ा जटका दिया है इस सीट पर जारकन मुक्ति मोर्था ने जीत दर्ज कर या साबित कर दिया है कि 2024 का लोग सभा चुनाव में बिजेपी की उमीदों पर पानी फेरने के लिए इंडिये दल सक्षम है इधर डूमरी में हार का सामना करने के बाद एंडिये के अंदर समिक्षा की जा रही है कि किस वज़ा से सफलता हाथ नहीं लगी बता दे आने वाले समय में एंडिये के दोनों घटक दल बिजेपी आईसू अलग-अलग समिक्षा बेटक बुलाने के त्यारी में है वहीं अस्थानिय करकर तावों के साथ साथ बड़े नेतावों का फिडबेक लिया जाएगा चुनाव परिणाम से सबसे ज़्यादा चिंता बिजेपी की बड़ी है 2019 के चुनाव में जार्खन की 14 में से 12 सीट जीतने वाली NDA इस बार साभी 14 सीटे जीतने की त्यारी में है जार्खन में IPS अपसरों के तवादले पर सर्जु राय ने उठाए सवाल सीविल सर्विसेज बोर्ड के नियम का उलंगन कर प्रसासनिक और पुलिस अधिकारियों के तवादले पर बिधायक सर्जु राय ने सीम हमान सेरों को पत्र लीकर जबा मांगा है उन्होंने कहा है कि समय से पुर्व अधिकारियों का ट्रांसफर करने से उनका मनोबल तूटता है उन्होंने अस्थानांतरनों में राय निती हस्षेप करने का आरोप लगाया है बता दे निर्दले बिधायक सर्जु राय ने 8 सितंबर को हुए IPS अपसरों के ट्रांसफर पोस्टिंग को सीविल सर्विसेज बोर्ट के नियम का उलंगान बताया उन्होंने मुख्य मंतरी हमांसरों के पतर लेकर पोछा है कि क्या पोलिस पता दिकारीयों के समाय पूर्व अस्थनांतरन में बिधिक प्रकिरिया का पालन किया गया यदि किया गया है तो क्या आप इससे मुझे अगत कराने या इससे सरोजानी करने की किरपा करेंगे बिजेपी ने चलाया मेरी माटी मेरा देश अभियान मेरी माटी मेरा देश कारकरम के तहट जारखन बिजेपी की ओर से 26 अभियान के शुरुआत होई है 1 से 17 सितंबर तक आयोजित इस कारकरम के तहट 2 दिन 9 और 10 सितंबर को 26 अभियान चलाया जा रहा है जिसके तबो गाहन एमसारों में घर घर से मिठी संगरा किया जा रहा है बता दे दिल्ली में बनने वाले अमरीत वन के लिए भाजबा का करताव के द्वारा किये जा रहा है मिठी संगरा अभ्यान के तबो जिस घर में मिठी उपलवद नहीं है वहाँ से एक मुठी चावर लिये जाएंगे या पांच तूलसी का पत्ता अजादी के अमरित महसर के उपलक्ष में पीए मोधी के अवाहान पर बिजेपी के द्वारा या अभियान चलाया जा रहा है चंदन सिन्हा ने रांची SSP का लिया चार्ज IPS चंदन सिन्हा ने सरनिवार को रांची के सिनियर SSP का चार्ज ले लिया है रांची के निव वर्तमान SSP किसोर का उसर IPS चंदन सिन्हा को पुस्प गुछे दे कर पदभार ग्रहन करने को लेकर बढ़ाई दी बता दे कि किसोर का उसर को जम सेथपूर का SSP बनाया गया है रांची के सीनियर SSP का पदभर समालने के बाद चंदन सीनहा ने कहा है कि राजधानी रांची में काम करना अपने आप में एक बड़ी चुनोती है जिसे निभाने के लिए ओहर संभव परियास करेंगे CM हमन्त ने ED को भेजा पत्र समय की मांग सरनिवार 9 सितंबर को मुख्य मंत्री हमन्तरिन को ED के समक्ष उपस्थित होना था और जमिन घोटाले मामले में अपना पक्ष रखना था लेकिन CM दवारा ED को पत्र भेज का जबाब देने के लिए समय की मांग की गई है फिलाल इसकी अधिकारिक पुष्टी नहीं की गई ED ने मुख्य मंत्री हमन्तरिन को 9 सितंबर को दफ्तर में उपस्थिती होकर जमिन घोटाले मामले में पक्ष रखने के लिए बुलाया था जिस पर मुख्य मंत्री आवाज से एक मेसेंजर भेज कर ED को पत्र के मादेम से सुचित किया गया और जबाब देने के लिए समय की मांग की गई मुख्य मंत्री करयाले से दोपर 12 बजे के बाद एक मेसेंजर दवारा ED करयाले को यह सूचना दी गई की ED ने नौक सितंबर को मुख्य मंत्री हमन सुरेन को पूच्टाश के लिए बुलाया था जिसमें उन्हें अभी समय की जरूरत है बाबुलाल ने स्तियम हमन्त को कहा सरकारी गवाह बन जाए बिजेपी परदेश अध्यक्ष बाबुलार मरांडी ने स्तियम हमन सुरेन के ED दफ्तर न जाने पर साधा निसाना बाबुलार मरांडी ने ट्वीट कर लिखा है कि अब देर मत कीजिए बेहतर होगा ED के सामने जाए अपनी गलती कबूल कर सब कुछ सच सच बता दीजिये और वादा माफ गवाह बनने की गुहार लगाईए हो सकता है कुछ रहात मिल जाए आगे आपकी मर्जी बता दे जारखन भाजपा अध्यक्स बाबुला मराणी ने मुख्य मंत्री हमांसरीन पर आरोप लगाते हुए कहा है कि गरीब आदिवासे को जमीन हड़पने का जो काम आपने किया है उसके लिए आपका जेल जाना है बेहतर यही होगा कि एड़ी के बुलाये पर भागने के बजाए एड़ी के समक्ष हाजिर हो जाईए और सरकारी गुआ बनने के लिए निवेदन दे दीजिए तो हो सकता है कि आपको कानून से कुछ रहात मिल जाए माचीनिवस्तिका मंदिर पहुंची बेवी देवी डूमरी बिधान सवमिली जीत के बार न wisdom निर्वासित बिधायक बेवी देवी सं functions पूरे परिवाल के साथ परसित सिद्धिपीत रजरप्पाई शित माचीनिवस्तिका मंदिर पहुंची यहां उन्होंने माभगवत्ती के दरबार माथा टेका और विधी बिधान पुर्वक पुजा अर्चना की इस दोरान रामगार की पूरो बिधायक मामता देवी पूरो परत्यासी बजरंग महतो आदी भी नौर निर्वाचित बिधायक के साथ पहुंचे थे इस दोरान नौर निर्वाचित बिधायक बेवी देवी ने पुजा अर्चना कर छेत्र परदेश और देश में अमन चैन और सांती की कामना की है धन्यवाद